हेलो दोस्तों, मैं VIVEK MAHESHWARI आप लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे ऑडियो नोट्स की श्रृंखला में। आज का ऑडियो नोट्स राजस्थान की क्षेत्रीय बोलियों के ऊपर है। उसको चालू करने से पहले दो तीन बातें कहना चाहूँगा। कुछ लोगों के रिव्यू आए हैं कि हमारे को मोटिवेशन नहीं मिलता है, मोटिवेटेड नहीं रहते हैं हमेशा। तो उसके लिए जब हम मोटिवेशनल स्पीच चाहिए हमारे को, लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूँगा, मोटिवेशनल स्पीच जब हम सुनते हैं उस समय मौसम एकदम सुहावना लगता है, चारों तरफ हरियाली नज़र आती है, लेकिन थोड़े समय बाद जब वो मोटिवेशनल स्पीच ख़त्म हो जाती है या उसके आधे घंटे बाद हम जब ओरिजिनलिटी में आते हैं तब सब कुछ पहले जैसा हो जाता है। इसलिए सेल्फ मोटिवेशन होना ज़रूरी है, ना कि मोटिवेशन। सेल्फ मोटिवेशन ही आपकी सक्सेस की एकमात्र की है। दूसरी चीज़, आप यदि नोट्स नहीं बनाते हैं तो आप लोगों से पीछे रह जाएँगे, ये बात लिख कर रखिए, क्योंकि नोट्स बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ख़ुद की लैंग्वेज में बनाना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं राजस्थान की क्षेत्रीय बोलियों के बारे में। राजस्थान में कहावत प्रसिद्ध है, पाँच कोस पर पानी बदले सात कोस पर वाणी। अर्थात पाँच कोस पर पानी बदल जाता है और सात कोस पर वाणी यहाँ की बदल जाती है। उत्पत्ति किस प्रकार हुई है? उत्पत्ति में सबसे पहले आर्य भाषा से वैदिक संस्कृत, जिससे पाली, पाली से शौरसेनी प्राकृत, उससे गुजरी अपभ्रंश, फिर राजस्थानी का निर्माण हुआ है। 21 फरवरी को राजस्थानी भाषा दिवस मनाया जाता है। इसके हम इसके अंतर्गत हमें दो चीज़ें पढ़नी पड़ेगी, डिंगल और पिंगल। डिंगल प्राकृत भाषा का रूप है जो कि गुजराती तथा मारवाड़ी शैली के मिश्रण से बना है। डिंगल जो है वह चारणों द्वारा प्रयुक्त होती है। इस यह मारवाड़ी मिश्रित राजस्थानी है तथा गीत के रूप में है। वह पश्चिमी राजस्थान में चलती है यह, और गुजर अपभ्रंश से निर्मित है। तथा दूसरी ओर पिंगल भाषा संस्कृत से निकली है जो कि ब्रज भाषा व खड़ी हिंदी का मिक्सर है। पिंगल के अंतर्गत भाटों द्वारा प्रयुक्त की गई है पिंगल, जो कि ब्रज मिश्रित राजस्थानी है, छंद व पदों में है तथा पूर्वी राजस्थान में प्रचलित है और शौरसेनी अपभ्रंश से यह निर्मित है। अब आइए शुरुआत करते हैं। विक्रम संवत 835 में उद्योतन सूरी द्वारा रचित कुवलयमाला ग्रंथ में 18 देशी भाषाओं में मरु भाषा का नाम है, जिसे पश्चिमी राजस्थान की भाषा माना जाता है।
मरुभाषा के लिए सर्वप्रथम राजस्थानी भाषा शब्द का प्रयोग, राजस्थानी भाषा शब्द का प्रयोग 1912 1912 में जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने अपनी पुस्तक linguistic survey of India, linguistic survey of India में किया। वह बताया कि राजस्थानी भाषा की उत्पत्ति नागर अपभ्रंश से हुई है। वह उन्होंने इसे पाँच भागों में बांटा। पहला, पश्चिमी राजस्थानी, जिसके अंतर्गत मारवाड़ी, मेवाड़ी, ढारकी, बीकानेरी, बागड़ी, शेखावटी, देवड़ावाटी, खैराड़ी व गोड़वाड़ी है। दूसरा, उत्तर पूर्वी राजस्थानी, जिसके अंतर्गत अहीरवाटी व मेवाती आती है। तीसरा, मध्य पूर्वी राजस्थानी, जिसके अंतर्गत ढूंढाड़ी, तोरावाटी, खड़ी, जयपुरी, काठेड़ी, राजावाटी, अजमेरी, किशनगढ़ी, नागरचोल व हाड़ौती आती है। चौथा, दक्षिण पूर्वी राजस्थानी, इसके अंतर्गत रांगड़ी, मालवी, सैंथवाड़ी आती है। पांचवा और अंतिम दक्षिणी राजस्थानी, निभाड़ी और भीली भाषा आती है। तो ये जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने अपनी पुस्तक linguist linguistic survey of India में पाँच भाषाओं के बारे में बताया था। अब एक सामान्य सी जानकारी कि राजस्थान में अब तक बहत्तर प्रकार की भाषाएँ बोली जाती है। बहत्तर प्रकार की बोलियों के क्षेत्र हमने राजस्थान में अभी तक निरूपित कर चुके हैं, जिसके अंतर्गत चौदह मुख्य हैं जो मैं आपको बताता हूँ। पहला मारवाड़ी, इसका प्राचीन नाम कुवलयमाला में मरुभाषा मिलता है। इसकी उत्पत्ति गुजरी अपभ्रंश से हुई है तथा इसकी उपबोलियाँ मेवाड़ी, बागड़ी, शेखावटी, बीकानेरी, ढटकी, थली, खेराड़ी, नागौरी, देवड़ावाटी व गोड़वाटी है। दूसरा मेवाड़ी, उदयपुर, भीलवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़ व प्रतापगढ़ में बोली जाती है। वह जगत अंबिका शिलालेखों में सर्वप्रथम इसके साक्ष्य मिले हैं। तीसरा ढूंढाड़ी, प्राचीनतम उल्लेख इसका आठ देश गुजरी नामक पुस्तक में मिलता है। जयपुर, टोंक, अजमेर, दौसा में यह बोली बोली जाती है। इसे जयपुर व झाड़शाही बोली भी कहते हैं। साहित्यिक ढूंढाड़ी पिंगल कहलाती है तथा इसमें छह का प्रयोग होता है।
जयपुर के दक्षिण पूर्व व टोंक का पश्चिमी भाग में चौरासी बोली बोली जाती है। सवाई माधोपुर का पश्चिम व टोंक का दक्षिण भाग नागरचोल बोली बोली जाती है। जयपुर का दक्षिण भाग काठेड़ी बोली बोली जाती है। चौथा, हाड़ौती। मेवाड़ी तथा गुजराती से मिलकर बनी है हाड़ौती। सूर्यमल मिश्रण ने वंश भास्कर में इसका प्रयोग किया है। वह हाड़ौती के पठार की तरफ़ यह भाषा बोली जाती है। मेवाती पांचवा। मेवाती हरियाणवी तथा ब्रज तथा मरु भाषा का मिक्सर रूप है। पश्चिमी हिंदी व राजस्थानी भाषा के मध्य यह सेतु का कार्य करती है। इसे बोलने वाले स्थान अलवर, भरतपुर, धौलपुर तथा उत्तर प्रदेश में हैं। छठा मालवी। मालवा प्रांत के कारण इसका नाम मालवी पड़ा है। इसमें झालावाड़, कोटा व चित्तौड़ आते हैं। निमाड़ी इसकी उपबोली है, जिसे दक्षिणी राजस्थानी भी कहा जाता है। सातवां रांगड़ी। मारवाड़ी तथा मालवी का मिश्रण रांगड़ी कहलाता है। यह बोलने में अच्छी नहीं लगती है। आठवां ब्रज। मथुरा के आसपास भरतपुर तथा अलवर में यह बोली जाती है। बीसलदेव रासो ब्रज भाषा का सबसे पहला काव्य था। नवा राठी, जिसे अहीरवाटी या यादवों की बोली भी कहा जाता है। यह हरियाणवी तथा मेवाती के मिश्रण से बनी है। यह अलवर ज़िले के बहरोड़, किशनगढ़ के पश्चिमी भाग में बोली जाती है। ऐतिहासिक दृष्टि से इस क्षेत्र को राठ व यहाँ की भाषा को राठी भी कहा जाता है। दसवां गोड़वाड़ी। जालोर से पाली के मध्य गोड़वाड़ी बोली जाती है। मारवाड़ी की यह उपबोली है। बीसल देव रासो इसी भाषा में लिखा गया है। ग्यारहवां तोरावाटी। जयपुर का उत्तर पर्वतीय प्रदेश दिल्ली के तोमर से शब्द निकला है। इसको मुख्यतः सीकर के नीम का थाना व श्री माधोपुर में बोला जाता है। बारहवां खैराड़ी। मेवाड़ी, ढूंढाड़ी तथा हाड़ौती का मिश्रण है तथा यह जाजपुर व टोंक में, मालपुरा में माल खैराड़ी इसे बोला जाता है। तेरहवां देवड़ावाटी। सिरोही बोली इसका दूसरा नाम है तथा यह केवल सिरोही में ही बोली जाती है। चौदहवां बागड़ी। डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र को वागड़ कहते हैं। वह यहाँ पर बोली जाने वाली बोली बागड़ी कहलाती है। इसे भीली भाषा भी कहा जाता है। तो दोस्तों, <clears throat> यह था राजस्थान की क्षेत्रीय बोलियों के बारे में कुछ संक्षिप्त जानकारी।
मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अच्छा बनाया जाए। आपके सजेशन सादर आमंत्रित हैं, आप दे सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर है मेरे nine nine two eight double zero one four double zero, या फेसबुक के माध्यम से दे सकते हैं W W W dot Facebook dot com slash V I V I M A H I, या आप मेरे YouTube channel F C A R A V I one two के ऊपर जाके भी अपने सजेशन दे सकते हैं। <clears throat> मैं कोशिश कर रहा हूँ और बेहतर इसको बनाने की, आपका सहयोग रहेगा तो और अच्छा रहेगा। धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।